हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप? मेरा नाम है नवीन और आप देख रहे हैं नियो वर्ल्ड यूट्यूब चैनल। दोस्तों आप सभी के लिए गुड न्यूज है और आज का ये वीडियो बहुत ही ज्यादा खास होने वाला है आप सभी के लिए, बिकॉज फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम आपके लिए HDFC Bank की नई वैकेंसी की अपडेट लेकर आए हैं जो कि बिना एग्जाम के बिल्कुल सीधी भर्ती है। सो फ्रेंड्स, इन वैकेंसी के लिए सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा, कौन कौन से कैंडिडेट्स एलिजिबल हैं, आवेदन कब से कब तक चलेंगे और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि आपको HDFC Bank की इन वैकेंसीज के लिए online step by step apply कैसे करना है, यानी कि आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, फॉर्म कैसे सबमिट करना है, ये सारी जानकारी आपको डिटेल्स में मिलने वाली है आज के इस वीडियो में। सो फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आप सभी से शिकायत भी रहती है, आप वीडियो देखते हैं पर लाइक नहीं करते, तो प्लीज ज्यादा से ज्यादा वीडियो को लाइक कीजिएगा क्योंकि लाइक करने से हमें मोटिवेशन मिलता है। और अपने सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और रोजाना इसी प्रकार नई वैकेंसियों की अपडेट के लिए आज ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो के नीचे से लाल बटन को दबाएं, साथ ही साथ घंटी का बेल आइकन जरूर दबाइएगा और प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स फटाफट से आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आज की लेटेस्ट रिक्रूटमेंट के बारे में जो कि HDFC Bank की तरफ से निकाली जा रही है। फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हैं 8000 प्लस यहां पर वैकेंसीज रिलीज कर दी गई है। तो यहां पर इस साल 2021 की बम्पर भर्ती देखने को मिल रही है HDFC Bank की तरफ से। और सबसे अच्छी बात फ्रेंड्स ये है कि यहां पर आपकी कोई भी एग्जाम नहीं होने वाली है और ना ही आपसे एप्लीकेशन फीस ली जा रही है, यानी कि आपका डायरेक्ट सिलेक्शन होगा, डायरेक्ट भर्ती होने जा रही है बिना एग्जाम के और बिना एप्लीकेशन फीस के। और दोस्तों यहां पर आपको सैलरी भी काफी हैंडसम मिल रही है, अराउंड 60,000 आप जो है पर मंथ तक सैलरी पा सकते हैं। तो यहां पर अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग सैलरी है जिनकी डिटेल्स में जानकारी हम आपको आगे वीडियो में देने वाले हैं। और दोस्तों अगर आप 10वीं पास हैं, 12वीं पास हैं, ग्रेजुएट पास हैं या फिर अगर आप आईटीआई डिप्लोमा डिग्री पास हैं तो आप सभी के लिए बम्पर भर्तियां आ चुकी है जो कि बैंक में है, रेलवे में है, एसएससी में है, पोस्ट ऑफिस में है और भी अदर डिपार्टमेंट में है जो कि सरकारी और प्राइवेट जॉब्स हैं। इन सभी की जानकारी और आवेदन करने का लिंक आपको मिलेगा हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर tips viral buzz dot X Y Z पर। तो आज ही हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएं, आप चाहें तो डायरेक्टली गूगल में भी सर्च कर सकते हैं, आपको सबसे ऊपर सबसे पहले ये वेबसाइट मिल जाएगी। सो फ्रेंड्स फाइनली हम आ चुके हैं हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर और आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं HDFC Bank की लेटेस्ट रिक्रूटमेंट के बारे में जो कि ऑल ओवर इंडिया की जॉब है, यानी कि भारत के किसी भी राज्य में आप रहते हैं, किसी भी स्टेट में, किसी भी डिस्ट्रिक्ट में आप रहते हैं तो आप सभी मेल और फीमेल कैंडिडेट जो हैं एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। चलिए अब आपको बताते हैं कि कौन कौन सी पोस्ट में ये वैकेंसी रिलीज की गई है। तो यहां पर फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हैं अलग अलग डिपार्टमेंट से यानी कि वेरियस डिपार्टमेंट से ये वैकेंसी रिलीज की गई है। तो यहां पर आप देख सकते हैं कौन कौन सी पोस्ट है, मैनेजर की पोस्ट है, असिस्टेंट की पोस्ट है, क्लर्क की पोस्ट है, ऑफिसर की पोस्ट है, जीएम की पोस्ट है, यहां पर ऑपरेशन की पोस्ट है ऑफिसर्स की पोस्ट है और यहाँ पर सेल्स में है, मार्केटिंग में है, बिजनेस में है, अलग अलग डिपार्टमेंट से अलग अलग पोस्ट यहाँ पर रिलीज की गई है, जिसकी डिटेल्स में जानकारी आप HDFC Bank के करियर पोर्टल से भी ले सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, अब आपको बताते हैं टोटल वैकेंसी कितनी है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं 8000 प्लस यहां पर वैकेंसी रिलीज की गई है। और सबसे अच्छी बात फ्रेंड्स ये है कि अगर आप एज अ फ्रेशर हैं, अगर आपके पास में कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि यहां पर एज अ फ्रेशर्स के लिए भी काफी सारी वैकेंसीज रिलीज कर दी गई है। और अगर आपके पास में कोई एक्सपीरियंस है तो आपके लिए काफी अच्छे बेनिफिट्स है, आपको अच्छी जॉब मिल सकती है, सैलरी मिल सकती है और यहां पर काफी अच्छी अपॉर्चुनिटी आपके लिए होने वाली है। अप्लाई केवल आपको फ्रेंड्स ऑनलाइन ही करना होगा, वो भी हम आपको प्रोसेस बताने वाले हैं। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखेगा, स्टेप बाय स्टेप आपको ऑनलाइन फॉर्म भर के बताएंगे। वहीं सिलेक्शन प्रोसेस में फ्रेंड्स आपकी कोई भी एग्जाम नहीं होगी, केवल आपका इंटरव्यू होगा। तो यहां पर आपको बता दें कि कुछ पोस्ट के लिए आपका ग्रुप डिस्कशन भी हो सकता है, जीडी भी हो सकता है, बट अदर पोस्ट के लिए आपका केवल इंटरव्यू रहेगा, कोई भी एग्जाम नहीं होने वाली है। वहीं फ्रेंड्स यहां पर सैलरी आपको एज पर रूल्स मिलेगी, जो कि काफी शानदार सैलरी आपको देखने को मिलेगी और जॉब लोकेशन जो है ऑल ओवर इंडिया की है। वहीं फ्रेंड्स आपको बता दें कि एज लिमिट क्या है, तो कम से कम 18 साल तो आपकी एज होनी ही चाहिए। अगर आप 18 साल क्लियर कर चुके हैं, कंप्लीट कर चुके हैं तो आप एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं किसी भी वैकेंसी के लिए। वहीं मैक्सिमम एज के लिए यहां पर कोई भी लिमिट नहीं है, कुछ पोस्ट के लिए 50 साल हो सकती है, कुछ के लिए 45, 40 और कुछ के लिए कोई भी लिमिट नहीं है। तो ये अलग अलग जानकारी आप नोटिफिकेशन में चेकआउट कर सकते हैं, वहां पर आपको जॉब डिस्क्रिप्शन में पूरी डिटेल्स में जानकारी मिल जाएगी। वहीं एप्लीकेशन फीस जो है फ्रेंड्स यहां पर सभी कैटेगरी के कैंडिडेट्स के लिए बिल्कुल फ्री है। अगर आप जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आप बिल्कुल फ्री में अप्लाई कर सकते हैं। वहीं फ्रेंड्स एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहां पर आप देख सकते हैं 10वीं, 12वीं, ग्रेजुएट, आईटीआई, डिप्लोमा, डिग्री, ये सभी क्वालिफाइड कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि यहां पर अलग अलग पोस्ट डेली बेसिस पे रिलीज की जा रही है। तो अगर आपके पास में इनमें से कोई भी क्वालिफिकेशन है तो आज ही रजिस्ट्रेशन करें, अप्लाई करें, रिज्यूम अपलोड करें। ठीक है, आपको बताते हैं अप्लाई कैसे करना है, वो पूरा प्रोसेस आपको बताते हैं। तो यहां पर इंपॉर्टेंट लिंक्स के अंदर आपको मिलेगा अप्लाई करने का बटन। फर्स्ट लिंक पर आपको क्लिक करना है, यहां पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आप सीधा HDFC Bank के करियर पोर्टल पर आ जाएंगे। फ्रेंड्स यहां पर आपको स्क्रॉल डाउन करना है और यहां पर आप देख सकते हैं click here to apply now, इस बटन पर आपको क्लिक करना है और ओके करना है। ठीक है, ओके करने के बाद में आपके सामने नया पेज ओपन हो जाएगा। यहां पर आप चाहें तो डायरेक्टली आपका जो रिज्यूमे है वो अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप चाहें तो यहां पर डायरेक्टली आप जो है व्यू ऑल जॉब्स पर क्लिक करके भी आप जो है काफी सारी जॉब्स को फाइंड आउट कर सकते हैं। तो मैं आप सभी को सजेस्ट करूंगा कि आप व्यू ऑल जॉब्स पर क्लिक कर दीजिए और यहां पर आप देख सकते हैं 8124 जॉब्स यहां पर आ चुकी है। तो यहां पर आप देखते हैं 8000 से अधिक पोस्ट यहां पर जारी कर दी गई है HDFC Bank की तरफ से। सो फ्रेंड्स जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं उसका बटन आपको मिल जाएगा अप्लाई करने का, साथ ही साथ उसकी डिटेल्स भी आप चेकआउट कर सकते हैं। आप चाहे तो यहां पर फिल्टर का भी बेनिफिट ले सकते हैं, यहां पर आप फिल्टर करके भी आप सर्च कर सकते हैं, टाइटल वाइज भी आप सर्च कर सकते हैं किस पोस्ट के लिए आप इंटरेस्टेड हैं।
स्टेट वाइज भी आप सर्च कर सकते हैं, काफी सारे यहाँ पर ऑप्शन है उनको आप इस्तेमाल में ले सकते हैं, यानी कि आप स्टेट वाइज भी आप सर्च कर सकते हैं, सिटी वाइज भी आप सर्च कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपके लिए काफी अच्छे फीचर्ड हैं जिनको आप इस्तेमाल में ले सकते हैं। कैटेगरी वाइज भी कर सकते हैं, एक्सपीरियंस वाइज भी कर सकते हैं, फंक्शन वाइज भी आप सर्च कर सकते हैं। काफी अच्छे बेनिफिट्स हैं यहाँ पर। और यहाँ पर आप चाहें तो पर्टिकुलर एक एक पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपके सामने काफी सारी वैकेंसीज है, आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको नीचे और भी पेजेस मिलेंगे जिन पर आप क्लिक करके और नए पेजेस को डिस्प्ले कर सकते हैं, यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं। काफी सारी जॉब्स है, अलग अलग डिपार्टमेंट से ये वैकेंसीज है। तो चलिए अब आपको बताते हैं एज अ फ्रेशर के लिए आप अप्लाई कैसे कर सकते हैं। मान लीजिए आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये एज अ फ्रेशर्स के लिए वैकेंसी है, तो यहाँ पर आप क्लिक कर दीजिए, आपके सामने जॉब डिस्क्रिप्शन जो है ओपन हो जाएगा। आप पूरा का पूरा पढ़ लीजिएगा, यहाँ पर पूरी जानकारी है कि स्किल क्या रिक्वायर्ड है, यहाँ पर क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई है, सारी जानकारी यहाँ पर दे रखी है। ठीक है, अप्लाई करने का बटन ये रहा, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। आपके सामने इस तरीके से एक पॉपअप यानी कि नया पेज ओपन हो जाएगा। यहां पर अगर आपने रजिस्ट्रेशन कर रखा है तो लॉगिन कर दीजिएगा और सबमिट कर दीजिएगा। आपका रिज्यूम अपलोड करके सबमिट करना होगा। लेकिन अगर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं कर रखा है यानी कि साइन अप नहीं कर रखा है तो आप इससे new user sign up with your resume आपको यहां पर क्लिक करना है। आपके सामने ये ऑप्शन आ जाएगा। यहां पर आपको सबसे पहले आपका जो रिज्यूमे है वो अपलोड करना होगा। इस बटन पर क्लिक करके आपको अपलोड करना होगा। उसके बाद रिव्यू करनी होगी प्रोफाइल को, जिसमें आपको चेकआउट कर लेना है कि आपकी कोई गलत इंफॉर्मेशन तो नहीं है। अगर कोई गलत है तो आप उसे करेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद कंप्लीट होने के बाद में आप उसे सबमिट कर सकते हैं। बस इस प्रकार आपको एक एक पोस्ट के लिए अप्लाई करना होगा। बाकी अधिक जानकारी के लिए आप HDFC Bank के करियर पोर्टल पर विजिट करते रहें। यहाँ पर आपको डेली बेसिस पे नई वैकेंसीज की अपडेट मिलने, मिल सकती है। ठीक है, कोई भी डाउट्स है, कोई भी सवाल है तो कमेंट कीजिएगा। वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much.